Hello guys, welcome to my channel Reetu ki duniya. हर हर महादेव। आज हम बनाएंगे एक कटोरी आटे से 35 से 40 gulab jamun, एक छोटी कटोरी से। ना इसमें हम खोया डालेंगे, ना ही हम इसमें कोई ड्राई फ्रूट, और ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही स्वादिष्ट बनके तैयार हो जाएंगे। जैसे कि दिवाली का त्यौहार है और घर में मिठाई नहीं है तो हम ऐसे आटे से बना सकते हैं। चलो आइए रेसिपी शुरू करते हैं। ये मैंने एक छोटी कटोरी आटा लिया है, इसे हम कढ़ाई में अच्छे से भून लेंगे। इसको हम ज़्यादा भी नहीं भूनेंगे, थोड़ा हल्का ही भूनेंगे 2 से 3 मिनट के लिए, नहीं तो ये ज़्यादा भूनने से जल जाएगा और जल जाएगा तो फिर हमारे रसगुल्लों में खाने में महक आएगी। हम इसे हल्का सा भून लेंगे ताकि आटा कच्चा ना रहे और हम रसगुल्ले जो बनाएंगे उसमें आटे की महक ना आए, इसलिए हम इसको भून लेंगे। क्योंकि हम इसमें ना ही हम मावा डाल रहे हैं, ना ही हम इसमें कोई दूध वगैरह ऐसे किसी भी चीज़ का उपयोग नहीं कर रहे, तो इसलिए हम इसे ऐसे ही भून लेंगे। अब ये मैंने अच्छे से भून लिया है 2 से 3 मिनट के लिए। अभी ये गर्म है, इसे हम थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे। ऐसे इसे हम थोड़ी देर के ठंडा होने के लिए रख देंगे। तब तक हम चाशनी बना लेते हैं रसगुल्ले की। ये देखिए मैंने कढ़ाई रख दी है, कढ़ाई में एक गिलास पानी डाल दिया है और इसमें आधा कटोरी चीनी डाल दी है। अब हम इस चाशनी को बनाएंगे। ये देखिए इसे हम ऐसे चला लेंगे और ये हमारी चीनी बिल्कुल एकदम मेल्ट हो जाएगी, यानी घुल जाएगी। और हम चाशनी को बनाएंगे बिना तार के, ना हम इसमें एक तार करेंगे ना ही दो तार। जो तार वाली चाशनी होती है वो होती है बर्फ़ी जमाने के लिए। ये हम बना रहे हैं gulab jamun की चाशनी, तो इसलिए हम इससे तार वाली नहीं बनाएंगे। इसे हम हल्का सा जब ये अच्छे से पक के तैयार हो जाए 5 से 7 मिनट के लिए, तो इसे हम ऐसे उंगली से चेक करेंगे। जब ये चिपकने लगे तो हम इसे चाशनी को उतार लेंगे। तो ये देखिए हमारी चाशनी अच्छे से पक रही है। गाइस आप ये रसगुल्ले बनाओगे ना, यानी ये gulab jamun बनाओगे ना, तो दुकान के लाने भूल जाएंगे और ये हमारे घर की चीज़ से एक कटोरी आटे से बनके तैयार हो जाएंगे। ये देखिए हमारी चाशनी अच्छे से बनके तैयार हो गई। मैंने इसको चेक किया है उंगली से, ये अच्छे से चिपक रही है। हम उसे हम नीचे उतार लेंगे। और ये वो आटा है जो हमने भुना था, वो थोड़ी देर ठंडा होने के लिए रख दिया था। अब इसमें हल्की हल्की ऐसे गांठ सी बन जाते तो हम उसे ऐसे हाथ से मसल लेंगे। और ये मैंने लिया है इलायची पाउडर। इलायची पाउडर को हम इसमें डाल देंगे। इससे हमारा खाने में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा और एक बहुत ही अच्छा इलायची का फ्लेवर आएगा।
ये और ये मैंने लिया है एक कटोरी दूध, इसको हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से गूँथ लेंगे, यानी मिक्स करके अच्छे से मसल लेंगे। हम इसे अच्छे से गूँथ लें ताकि आटे में हमारी ना ही कोई गांठें रहें और ये एकदम सॉफ्ट तरीके से हो जाए, बिल्कुल सॉफ्ट बन जाए, जिससे कि हमारे रसगुल्ले खाने में बहुत ही टेस्टी एंड डिलीशियस लगे। एक बार आप बनाएंगे ना तो दुकान के लाना भूल जाएंगे। ये देखिए मैंने थोड़ा सा पानी लिया है गिलास में, इसे हम हल्का हल्का पानी लगा के आटे को गूँथ लेंगे, जैसे रोटी का आटा गूँथते हैं ना चपाती का, इस तरह से। इसको हम सॉफ्ट रखेंगे, ना ही इसको पतला करेंगे ना ही ज़्यादा टाइट करेंगे। पूरी जैसा नहीं करना, हमें करना है रोटी जैसा, चपाती जैसा, उससे भी हल्का सा पतला। इसमें हम अच्छे से मुक्की मार के बहुत ही अच्छे से इसे तैयार कर लेंगे। ये देखिए ना ही मैंने इसमें कोई घी डाला है, ना ही मैंने इसमें खोया डाला है और ये आटा बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा, एकदम इसमें बहुत ही अच्छे से चिकनाहट आया हुआ है क्योंकि हमने दूध डाला है ना इसमें। जैसे मैं रेसिपी बना रही हूँ इसी तरीके से आप इस रेसिपी को फॉलो करें और बहुत ही अच्छे से इस रेसिपी को बनाएं और गुलाब, gulab jamun जैसे कि दीपावली आ रही है, आप भी खाएं, अपने रिश्तेदारों को भी खिलाएं। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें और कमेंट करें। ये देखिए आटे की मैं इसमें से ऐसे छोटे-छोटे टुकड़े तोड़ लूँगी। इन टुकड़ों से हम गोल गोल बॉल बनाएंगे फिर बाद में। हमारे रसगुल्ले बहुत ही स्पंजी और बहुत ही डिलीशियस बन के तैयार हो जाएंगे। ये देखिए ऐसे हमने सारे आटे के टुकड़े छोटे-छोटे तोड़ लिए। अब इनके हम ऐसे बॉल बनाएंगे। बॉल बनाएं तो ये ध्यान रखें उनमें ट्रेड ना आए, मतलब ऐसे लाइन ना बने, उनमें कोई भी बॉल में लाइन ना बने, नहीं तो हमारे रसगुल्ले खिल जाएंगे। हल्की तो चल जाएगी पर ज़्यादा लाइन रह गई तो नहीं चलेगी, क्योंकि उससे हमारे gulab jamun ख़राब हो जाएंगे। तो ऐसे हम एक एक करके सभी gulab jamun को बना लेंगे, मतलब कि बॉल बना लेंगे। फिर इनको हम एक साथ कढ़ाई में छोड़ेंगे। ये देखिए मैंने सारे बॉल्स बना लिए हैं।
ये देखिए, मैंने कढ़ाई रख दी है और फ्लेम चालू कर रखी है। ये मैंने पहले ही रिफाइंड ऑयल डाल के गरम कर लिया था। अब इसमें हम एक एक करके सारी बॉल्स डाल देंगे। ये देखिए, जब हम उसमें डाल रहे हैं ना तो बिल्कुल भी न, ना ही नीचे चिपक रही है बॉल और ना ही ये फट रही है। एकदम कितने अच्छे से पक रही हैं। इनको हम हाई फ्लेम पे नहीं पकाएंगे, इन्हें हम मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। और इनको हम एकदम से ऐसे करछी नहीं डालेंगे, इनको ऐसे हम कढ़ाई को हल्का सा दोनों हाथों से पकड़ के हिलाएंगे और फिर बाद में ऐसे करछी को चारों तरफ से घुमाएंगे। ये देखिए हमारे gulab jamun का कितना अच्छा कलर आया है, लग रहे हैं ना एकदम खोए जैसे। और इनमें हमने खोया भी नहीं डाला, एकदम आटे के बनाए हैं। ये देखिए कितने अच्छे gulab jamun बन के तैयार हो गए हैं। अब इनको हम एक प्लेट में निकाल देंगे और जो हमने चाशनी बनाई थी उसमें हम इन्हें डाल देंगे और इस चाशनी में हम इन सभी gulab jamun को डाल देंगे। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया और खाने में भी इतने ही टेस्टी लगेंगे। अब वो जा बाकी gulab jamun हमारे बच गई थी, मतलब कि बोल बच गई थी प्लेट में, अब उनको हम इसमें डाल देंगे दूसरी बार दोबारा से बचे हुए को। इन्हें भी अच्छे से ऐसे ही पका लेंगे। ये हमारे एक कटोरी आटे में पैंतीस से चालीस gulab jamun बनके तैयार हो जाएंगे। दुकान पे ये पाँच सौ से छः सौ रुपये किलो मिलते हैं और ये घर में हमारे एक कटोरी आटे से बनके तैयार हो जाएंगे। ना पैसा लगना ना कुछ, और बहुत ही स्वादिष्ट एंड बहुत ही टेस्टी बनेंगे। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है। इनको भी हम ऐसे ही उस चाशनी में डाल देंगे जैसे हमने पहले वाले डाले थे। ये देखिए वो हमने पहले डाल दिए थे और ये बचे हुए थे ये डाल दिए। और ये देखिए हमारे gulab jamun कितने अच्छे से बनके तैयार हो गए हैं। आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें, लाइक करें वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताएं। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, reetukiduniya. ये देखिए गाइस, हर हर महादेव।